मॉर्निंग एस्पिरेंट, स्वागत है आपका Focus On Education में। मैं एजुकेटर आप सबके लिए जीएस का एक टॉपिक लेकर आई हूँ जो कि आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हेल्प करेगा। हमारा जो टॉपिक है वो है सोलर मंडल यानी सोलर सिस्टम। हम सौर मंडल को, उसके फैक्ट्स को और साथ ही साथ अगर उससे रिलेटेड कुछ कॉन्सेप्ट हैं उसे भी जानेंगे। चलिए जानते हैं क्या होता है सोलर मंडल या सौर मंडल। तो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले विभिन्न ग्रह, क्षुद्रग्रह, उल्काओं तथा अन्य आकाशीय पिंडों के समूह को सौर मंडल या सोलर सिस्टम कहते हैं। सौर मंडल के समस्त ऊर्जा का स्रोत भी सूर्य होता है। सूर्य क्या है? एक स्टार है। नेक्स्ट हम पॉइंट देखते हैं कि प्लेनमस सौरमंडल से बाहर बिल्कुल एक जैसा दिखने वाला जुड़वे पिंडों का एक समूह है। ठीक, तो ये फैक्ट्स पूछ सकता है कि सौरमंडल से बाहर बिल्कुल एक जैसा दिखने वाला जुड़वा पिंड का समूह का नाम क्या है, तो आपका आंसर क्या होगा? प्लेनेमस। अब ये क्या होता है, कैसे होता है, जरा हम इसको एक्सप्लेन करते हैं। हमारा जो सोलर सिस्टम है उसमें एक, एक क्या है, स्टार है और आठ प्लैनेट्स हैं जो उसके चक्कर लगा रहे हैं। तो क्या एक ही सोलर सिस्टम है? नहीं, हमारे यूनिवर्स में यानी हमारे ब्रह्मांड में कई सारे हजारों लाखों की संख्या में क्या है, सोलर सिस्टम है यानी सौर मंडल है। और वो सारे सौर मंडल को अगर मिला दिया जाए तो क्या कहते हैं उन्हें? गैलेक्सी कहते हैं। और जो हमारी गैलेक्सी है, ठीक है, उसका नाम क्या है? वो उसका नाम है मिल्की वे गैलेक्सी। और मिल्की वे गैलेक्सी में हमारा सौरमंडल है जिसमें हमारा सन है। ठीक, और बहुत सारे गैलेक्सीज होते हैं। अब बहुत सारे गैलेक्सी होंगे तो उनको सब मिला दिया जाता है तो एक वो क्या कहलाता है, क्लस्टर कहलाता है। और वो क्लस्टर सिर्फ एक क्लस्टर नहीं होता, वो भी बहुत सारे क्लस्टर्स होते हैं। ठीक एस्पिरेंट, तो ये इसी तरह हम देखते हैं कि हमारा ब्रह्मांड जो है वो बहुत बड़ा है, अभी तक हम इसके बारे में नहीं जान पाए हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं कि जो हमारी मिल्की वे गैलेक्सी है, क्या वो किस क्लस्टर का हिस्सा है? वह है ला, लानिका, ठीक है, लानिका सुपर क्लस्टर इसका नाम है। और क्या सब जो सुपर क्लस्टर है उसमें कोई सबसे बड़ा भी सुपर क्लस्टर है? यस, ये भी करंट में रहा है पिछले एक साल दो साल के अंदर इसे खोजा गया और उसका एक नाम दिया गया। तो सबसे बड़ा जो सुपर क्लस्टर उसका नाम है क्या है? सरस्वती सुपर क्लस्टर। हमारी, यह ध्यान रखिएगा, हमारी जो गैलेक्सी है मिल्की वे, सो वो सरस्वती सुपर क्लस्टर के अंदर नहीं है, वो किसके अंदर है? वो है लैनिका सुपर क्लस्टर के अंदर। नेक्स्ट पॉइंट पर नजर डालते हैं कि ये जो सुपर क्लस्टर्स हैं ये कहाँ से आए, ये गैलेक्सी कैसे बनी, ये सब क्या कहाँ से हुआ। तो एक सिद्धांत है थ्योरी है जो इसको एक्सप्लेन करता है, प्रूफ करता है, और वही हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है। और बहुत सारे दिए गए, बहुत लोगों ने दिए, बट जो हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है हम उन्हें देखते हैं। वो क्या है? बिग बैंग थ्योरी, यानी महाविस्फोटक सिद्धांत। इसे किसने दिया था, इसका प्रतिपादन किसने किया था? ये किया था एब जॉर्ज लेमेंडर ने, लेमेंतियर ने। ठीक है एस्पिरेंट, और इन्होंने तक इसे दिया, इसे बताया, बट इसे प्रॉपर तरीके से एक्सप्लेन किया वो रॉबर्ट बेनोगर थे। ठीक है एस्पिरेंट, ठीक। और इसमें क्या-क्या पॉइंट है, इनका कहना था कि ये सारे जो सुपर क्लस्टर्स हैं वो पहले एक जगह एक बिंदु पे थे, एकांकी परमाणु था, यानी अति छोटा, बहुत छोटा, उसके अंदर बहुत सारे गैस होंगे, बहुत सारे मटेरियल्स होंगे। तो अचानक क्या हुआ, उसमें विस्फोट हो गया। ठीक है, किसी भी चीज़ दबते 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 अचानक विस्फोट हुआ। अब उससे क्या हुआ, बहुत सारे सुपर क्लस्टर बने, उन सुपर क्लस्टर में बहुत सारी गैलेक्सियाँ थी और उन सारी गैलेक्सियाज में बहुत सारे सोलर सिस्टम थे और उन सारे सोलर सिस्टम में से एक हमारा सोलर सिस्टम है। और इनका क्या कहना है कि आकाश, इस विस्फोट से क्या हुआ कि आकाश गंगाओं यानी गैलेक्सियों का निर्माण हुआ। और ये जो आकाश गंगा है, इनके बी, इनका कहना है कि आकाश गंगाओं के बीच बढ़ती दूरी यह साक्ष्य है कि आकाश गंगाओं का विस्तार हो रहा है। यानी आपसे पूछ सकता है कि क्या इस आपको स्टेटमेंट वाइज दे सकता है कि क्या, क्या इनका ये थ्योरी, इनकी थ्योरी में से क्या ये भी बात सही है, या ये इन्होंने कहते हैं कि हमारा आकाश गंगा का विस्तार हो रहा है, यस और नो। तो आपको पता होना चाहिए कि यस, इनका ये थ्योरी प्रूफ करती है कि हमारे आकाश गंगा का विस्तार हो रहा है। उन्होंने एग्जाम्पल दिया बैलून का, बैलून में एक पॉइंट रखा और उसको फुलाया, फुला रहे, जैसे जैसे फूल रहा था वो वैसे वैसे क्या हो रहा था कि वो जो बिंदु था वो बड़ा हो रहा था, फैल रहा था। ठीक है एस्पिरेंट, तो ये जो आकाश गंगा है इसके बारे में हमें कैसे पता चलता है, तो उसके लिए कई एजेंसियां हैं, इंडिया की, यूरोप की, जापान की, चाइना की। उसी तरह अमेरिका की एक एजेंसी है, वो है नासा के नाम से जिसे जानते हैं। इन्होंने 2001 में मैप निकाला, अनुसंधान था ये। ये क्या है मैप का फुल फॉर्म? ये है माइक्रोवेव एनिसोट्रॉपी प्रोब नामक एक अनुसंधान इस बात की पुष्टि करता है कि हमारा ये जो यूनिवर्स है, आकाश गंगा है, वो क्या कर रही है, बढ़ रही है। नेक्स्ट पॉइंट पर नजर डालते हैं कि मंदाग्नि जिसे गैलेक्सी कहते हैं, ये क्या है, ये तारों का एक समूह होता है, ठीक है, जो धुंधला सा दिखाई पड़ता है।
तो ये तारे किससे बनते हैं? तारों का निर्माण होता है नेबुला से। नेबुला क्या होती है? नेबुला गैस अवस्था में होती है, गैसीय अवस्था होती है। इसमें बहुत सारी गैस होती है जिनका शायद हम नाम तक नहीं जानते, ठीक है एस्पिरेंट। तो बहुत सारे गैसों का समूह होता है और इनका कोई अपना एक शेप नहीं होता, बट धीरे धीरे टाइम जैसे बीतते जाता है तो वो सारे, इसमें बहुत लाखों वर्ष का समय लगता है, वो कंप्रेस्ड होते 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 एक रूप ले लेता है, गोलाकार रूप ले लेता है और वो एक तारे का निर्माण करता है, ठीक है। फिर उसमें रिएक्शंस होने लगते हैं उन सारे। और नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, हमारी जो मिल्की वे का 80% भाग कैसा है? सर्पिलाकार है, ठीक है। कैसा है? सर्पिलाकार है। और सबसे पहले जो मिल्की वे था वो किसको कौन देखा था? वो थे गैलीलियो। क्वेश्चन फैक्ट है, आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कि किसने देखा था। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं कि आकाश गंगा की सबसे नजदीकी मंदाग्नि यानी सबसे नजदीक जो गैलेक्सी है उसका नाम क्या है? उसका नाम है दिव्यानी यानी एंड्रोमेडा, ठीक। ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि सबसे नजदीक मंदाग्नि या गैलेक्सी कौन सी है, तो वो क्या है? वो है देव देवयानी यानी इंग्लिश में एंड्रोमेडा कहते हैं। और क्या कोई नई गैलेक्सी भी खोजी गई है? यस, नवीनतम ज्ञात गैलेक्सी का नाम क्या है? वो है डार्फ गैलेक्सी या डार्फ मंदाग्नि। नेक्स्ट देखते हैं कि आयरन नेबुला हमारी आकाश गंगा के सबसे शीतल और चमकीले ग्रहों का एक समूह है। आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि सबसे शीतल यानी बिल्कुल कूल और चमकीला, बट कैसा है वो? बहुत ही चमकीला है। तारा का समूह का नाम क्या है? तो आपका आंसर क्या होगा? ये आर्यन नेबुला, ठीक है। या हो सकता है ये आर्यन नेबुला धीरे धीरे कंडेंस्ड होते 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 एक तारे का फॉर्म ले ले। नेक्स्ट हम देखते हैं, अब जो हमारी सोलर सिस्टम होती है उसमें क्या होते हैं? बहुत सारे प्लैनेट्स होते हैं ना, तो ये क्या होते हैं? इसको हिंदी में ग्रह कहते हैं प्लैनेट्स को। प्लैनेट्स के परिभाषा क्या हुई कि ग्रह के पास अपनी ऊष्मा एवं प्रकाश नहीं होता, यह तारों का परिक्रमा करता है। जैसे कि ये सारे, हमारा सन एक स्टार है, ठीक है। आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि पृथ्वी से सबसे नजदीक स्टार कौन सा है, तो आपका क्या होगा आंसर? सन होगा, ठीक है। नेक्स्ट हम ये देख रहे हैं कि हमारी जो सोलर, हम अपने सोलर सिस्टम के बारे में पहले जानें, ठीक है, क्योंकि यूनिवर्स तो बहुत बड़ा है, पहले अपने सोलर सिस्टम को ही हम एक्सप्लोर कर ले, जान ले। तो हमारा जो सोलर सिस्टम है उसमें मेन कौन है? सन है, ठीक। उसके बाद उसके आठ प्लैनेट्स हैं। इनकी अपनी कोई ऊष्मा और प्रकाश नहीं है। ये कैसे चमकते हैं? सन के प्रकाश से। और ये सब क्या करते हैं? सन का चारों तरफ़ चक्कर लगा रहे होते हैं। तो इसको चार चार पार्टों में डिवाइड कर दिया जाता है। ये जो आप पॉइंट्स देख रहे हैं वो क्या है? ये है क्षुद्र ग्रह, ठीक है, एस्ट्रॉयड बेल्ट इसको इंग्लिश में कहते हैं। कल हम एस्पिरेंट इसे जानेंगे। आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताओगे कि इनर प्लैनेट और आउटर प्लैनेट में क्या अंतर है, ठीक। और साथ ही साथ आप मुझे आठों ग्रह के नाम भी लिखकर बताओगे। I hope student आपको ये वीडियो पसंद आएगा। इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपनी फैमिली को बढ़ाइए, क्योंकि मैं देख रही हूँ कि हमारी फैमिली वहीं जाके रुक गई है, उसकी के सदस्य, उसके मेंबर्स नहीं बढ़ रहे। अपने फ्रेंड सर्कल में भेजिए, जो भी कंपटीटर्स हैं उन्हें भेजिए। हाँ, मैं डिजिटली रूप से तो नहीं दिखाती, बट हाँ आपको एक अच्छी इन्फॉर्मेशन देती हूँ जो मेरे खुद के अपने नोट्स होते हैं उससे, और खुद पढ़ती हूँ फिर आपको नोट्स देती हूँ। तो मेरे मेहनत को ऐसे ज़ाया मत करिए, मुझे भी मोटिवेशन की ज़रूरत है, इसीलिए प्लीज़ अपनी हमारी फैमिली को बढ़ाइए, क्योंकि आपकी ही फैमिली है। Thank you aspirant.